नमस्कार बच्चों, आज हम गणित के कुछ बेसिक टर्म्स करने जा रहे हैं। आशा करता हूं आप इन्हें ध्यान से समझेंगे। सबसे पहले है वक्र। वक्र का मतलब होता है इंग्लिश में CURVE. तो बच्चों आइए सबसे पहले हम देखते हैं कि एक वक्र क्या होता है। जब भी गणित में हम बिना पेन उठाए कुछ भी बनाएंगे तो उसे कहा जाता है वक्र। ये सब वक्र के उदाहरण हैं। देखिए यहाँ पर कहीं पर भी हमें पेन उठाना नहीं पड़ रहा, इस प्रकार से ये सभी आकृतियाँ इस प्रकार की हैं जिनमें कि हमें पेन नहीं उठाना पड़ रहा। तो ये सभी वक्र के उदाहरण हैं। इन्हें CURVE कहा जाता है इंग्लिश में और हिंदी में इन्हें कहा जाता है वक्र। अब हम पढ़ते हैं साधारण वक्र। साधारण वक्र क्या होता है बच्चों? जब भी मैं एक वक्र ऐसा बनाऊंगा जिसमें कि जब कोई आपस में मेरे यह जो वक्र है ये ना कटे, उसे हम कहेंगे साधारण वक्र। जैसे इस प्रकार से, जैसे इस प्रकार से ये आपस में कट नहीं रहे, इन्हें कहा जाता है साधारण वक्र। अभी मैं आपको दिखाता हूं कि आपस में कटने का क्या मतलब है। देखिए अगर मैंने इस प्रकार का एक वक्र बनाया है, ये इस प्रकार से, और ये, ये देखिए यहाँ ये एक दूसरे को काट कर फिर क्रॉस करके जा रहा है, तो यह साधारण वक्र नहीं है। यदि हम एक स्टार बनाते हैं, आप देख रहे हैं इसने यहाँ भी, यहाँ से शुरू हुआ और यहाँ भी काटा, फिर यहाँ भी काटा, फिर यहाँ भी काटा, तो ये आपस में बहुत बार इसने काटा है, तो क्रॉस किया है एक दूसरे को। तो ऐसे वक्र को हम क्या कहेंगे? यह साधारण वक्र नहीं है। देखिए जब मैंने इस प्रकार से एक वक्र बनाया तो ये देखिए यहाँ ये इसको काट कर आगे जा रहा है, तो ऐसे वक्रों को हम कहते हैं कि ये साधारण वक्र नहीं है। आशा करता हूं आपको सबसे पहले वक्र क्या है, जिसमें पेन उठाए बिना आप जो मर्जी बना दो उसे कहते हैं वक्र। साधारण वक्र क्या होता है? जो एक दूसरे को क्रॉस नहीं करता। साधारण वक्र नहीं कौन सा होता है? जो एक दूसरे को क्रॉस कर देता है, उसे कहते हैं साधारण वक्र नहीं है यह। अब हम पढ़ेंगे साधारण बंद वक्र। अब देखते हैं कि साधारण बंद वक्र क्या होता है।
देखिए, ऐसा साधारण वक्र जो एक दूसरे को काटे नहीं और जिस बिंदु से शुरू हो उसी बिंदु पर आके खत्म हो जाए। ये देखिए, मैंने यहां से शुरू किया था, इसने कहीं एक दूसरे को काटा नहीं है और उसी बिंदु पर आकर इसका अंत हो गया। तो ऐसे वक्र को हम बोलेंगे साधारण बंद वक्र। ये देखिए, ये सर्कल हमने एक बिंदु से शुरू किया और उसी बिंदु पर आकर खत्म कर दिया। यह है साधारण बंद वक्र। एक आयत एक बिंदु से शुरू किया, उसी बिंदु पर आकर खत्म कर दिया, साधारण बंद वक्र। ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार के जो वक्र होंगे जो एक बिंदु से शुरू होकर वहीं पर खत्म हो जाएं, ठीक है, अंडाकार आकृति बना दो, ये भी एक बिंदु से शुरू हुई उसी पर खत्म हो गई, यह भी साधारण बंद वक्र है। इसके अलावा यदि आप इस प्रकार से भी कुछ बनाएं फ्री फॉर्म में, ये इस प्रकार से जो एक बिंदु से शुरू हुआ और उसी बिंदु पर खत्म हो गया, तो इसको भी कहेंगे साधारण बंद वक्र है यह। आशा करता हूं आपको साधारण बंद वक्र अच्छे से समझ आया होगा। अब हम आगे पढ़ेंगे बहुभुज। बच्चों, साधारण बंद वक्र आपने देखा कितने, देखो कितने अलग-अलग तरह के हैं। इनमें से बहुभुज कौन सा होगा? एक ऐसा साधारण बंद वक्र, साधारण बंद वक्र, साधारण भी और बंद वक्र भी, एक ऐसा साधारण बंद वक्र जो सिर्फ रेखाखंडों से बना हो। देखिए, यह एक आयत है, यह सिर्फ रेखाखंडों से बना है, कहीं पेन नहीं उठाना पड़ा इसलिए वक्र है। साधारण वक्र है क्योंकि एक दूसरे को कहीं काटा नहीं। साधारण बंद वक्र है क्योंकि एक जगह से शुरू होकर वहीं खत्म हो गया। बहुभुज है क्योंकि, क्योंकि यह साधारण बंद वक्र है और जो केवल रेखाखंडों से बना है। इसी प्रकार से समचतुर्भुज, समलंब चतुर्भुज, त्रिभुज, षटभुज, ये सभी जो हैं ये साधारण बंद वक्र हैं। ये सभी साधारण बंद वक्र हैं, सिर्फ रेखाखंडों से बने हैं। सर्कल नहीं आएगा इसमें, अंडाकार नहीं आएगा, वृत्त नहीं आएगा, क्योंकि वो रेखाखंडों से नहीं बने हैं। बाकी जो इस प्रकार से रेखाखंडों के बने हुए साधारण और बंद वक्र होंगे उन्हें कहा जाएगा बहुभुज। ठीक है बच्चों, और चार भुजाओं वाला चतुर्भुज, पांच भुजाओं वाला पंचभुज, इसको हम आगे भी अभी करेंगे, छह भुजाओं वाला षटभुज। ठीक है, इसे हम आगे दोबारा अगले वीडियो में फिर से समझेंगे। अब हमने बहुभुज पढ़ा, देखो सबसे पहले क्या क्या पढ़ लिया। वक्र पढ़ा कि सिंपल बिना पेन उठाए जो CURVE लगा दी उसे वक्र कहा। साधारण वक्र जो एक दूसरे को क्रॉस ना करे, साधारण बंद वक्र जो बंद हो जाए। देखो साधारण बंद वक्र कौन सा नहीं होगा, ये साधारण बंद वक्र नहीं है। क्यों? बना तो रेखाखंडों से है, है ना, लेकिन ये बंद ही नहीं हुआ, इसलिए यह साधारण बंद वक्र नहीं है। ठीक है, बहुभुज जो साधारण बंद वक्र हो और केवल और केवल रेखाखंडों से बना हो। अब हम पढ़ेंगे बहुभुज दो तरह के होते हैं, उत्तल बहुभुज और अवतल बहुभुज। आइए इनमें अंतर देखें। उत्तल बहुभुज में मैंने बनाया है एक आयत। इसकी पहचान क्या है? इसकी एक भुजा यदि यहाँ है तो बाकी का सारा बहुभुज इसी के एक ही तरफ होगा। यदि एक भुजा यहाँ है तो बाकी सारा बहुभुज उसकी एक ही तरफ है। एक भुजा यहाँ है तो यहाँ है तो बाकी सारा बहुभुज इसकी इसी तरफ है, दूसरी तरफ कुछ नहीं। एक भुजा यहाँ है तो ये वाली भुजा, तो बाकी बहुभुज इसके एक ही तरफ है, दूसरी तरफ नहीं। ऐसे बहुभुज को हम कहते हैं उत्तल बहुभुज। ठीक है, यह ये देखिए समांतर चतुर्भुज भी इसका एक उदाहरण है, सम चतुर्भुज भी इसका एक उदाहरण है। तो ऐसे कौन से होते हैं जो उत्तल नहीं होते? देखिए मैं आपको एक बना के दिखाता हूं। ये देखिए, यह भी एक बहुभुज है। क्यों है बहुभुज? साधारण बंद वक्र है, बंद है, केवल रेखाखंडों से बना है। लेकिन इसके देखिए, यदि मैं इसकी इस भुजा को लूं तो इसके कुछ बहुभुज इस तरफ को है, कुछ बहुभुज उस तरफ को है। देख पा रहे हैं आप? इस लाइन के लिए थोड़ा सा बहुभुज इधर है, थोड़ा सा बहुभुज उधर है। तो ऐसे बहुभुजों को हम कहेंगे अवतल बहुभुज। ऐसे बहुभुजों को हम क्या कहेंगे? अवतल बहुभुज कहेंगे। ठीक है बच्चों, ये देखिए, यह भी एक बहुभुज है, इसकी बहुत सारी भुजाएं हैं। ठीक है, लेकिन अगर इस भुजा की बात करें तो थोड़ा बहुभुज इसके ऊपर है, थोड़ा नीचे। इस भुजा की बात करें, थोड़ा बहुभुज इसके लेफ्ट साइड पे है, बाकी राइट साइड पे है, है ना। तो ऐसे बहुभुज जो हैं यह अवतल बहुभुज कहलाते हैं। उत्तल बहुभुज वो होते हैं जिनके लिए एक भुजा है तो बाकी सारा का सारा दूसरी तरफ को है, इधर को कुछ नहीं है। ठीक है, इस लाइन के लिए सारा बहुभुज इधर है, उधर कुछ नहीं है। तो इस प्रकार के जो बहुभुज है इनको उत्तल बहुभुज कहा जाता है। और जब हम बच्चों आठवीं में, नौवीं में, दसवीं में बहुभुजों की बात करेंगे तो हम उत्तल बहुभुजों की बात करेंगे, जिसमें चतुर्भुज, समांतर चतुर्भुज, सम चतुर्भुज, पतंग, समलंब चतुर्भुज, आयत, वर्ग, ये सारी चीजें आएंगी जो कि सारी की सारी उत्तल बहुभुज हैं। तो बच्चों इस वीडियो में हमने क्या-क्या पढ़ा एक बार फिर देखते हैं। वक्र बिना पेन उठाए जो भी आप बना दोगे वो वक्र है।
साधारण वक्र जो एक दूसरे को क्रॉस ना करे, साधारण वक्र नहीं जो एक दूसरे को क्रॉस कर जाए, वह साधारण वक्र नहीं होता। उसके बाद साधारण बंद वक्र जो बंद हो, एक जगह से शुरू हो उसी जगह पर खत्म हो। यह सर्कल है, एक जगह से शुरू हुआ उसी जगह पर खत्म हुआ। यह आयत है, एक जगह से शुरू हुआ उसी जगह पर खत्म हुआ। यह अंडाकार आकृति है, यह इस प्रकार की आकृति, यह भी एक जगह से शुरू होकर वहीं पर खत्म होगी। जो उसका शुरू वाला बिंदु था वही उसका अंत बिंदु भी है। यह साधारण बंद वक्र नहीं है क्योंकि ये यहाँ से शुरू हुआ परंतु यहाँ खत्म हो गया, ये जुड़ा ही नहीं आपस में, इसे साधारण बंद वक्र नहीं कहेंगे। उसके बाद है बहुभुज, एक ऐसा साधारण बंद वक्र जो केवल रेखा खंडों से बना हो, केवल रेखा खंडों से बना हो। साधारण बंद वक्र, साधारण बंद वक्र जो केवल रेखा खंडों से बना हो। उत्तल बहुभुज जिसमें एक भुजा के एक ही तरफ को बाकी सारा बहुभुज हो, दूसरी तरफ को कुछ ना हो, एक ही भुजा के सिर्फ एक ही तरफ। अवतल बहुभुज जिसमें एक कोई एक भुजा ऐसी हो सकती है जिसके आधा बहुभुज इधर हो बाकी इधर हो, थोड़ा सा बहुभुज इधर हो बाकी इधर हो, थोड़ा सा बहुभुज ऊपर हो बाकी नीचे हो, ऐसे जो होते हैं बहुभुज उनको अवतल बहुभुज कहा जाता है। आशा करता हूँ मेरे इस छोटे से वीडियो से आपको काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट्स अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। धन्यवाद।